प्रकृति रहस्यों से भरा हुआ है। रोज आप इस तरह की बातें सुनते होंगे, लेकिन प्रकृति के चीज़ों पर कहीं ना कहीं विज्ञान विजय पाने का दावा करता है। बहुत सी चीज़ें होती है, जैसे लिंग परिवर्तन करना, gender change हो जाता है। महिलाओं ने कई बार चिकित्सकीय सलाह से, चिकित्सकीय दवाओं से, उसके ऑपरेशन से पुरुष का रूप ले लिया, वहीं पुरुषों ने महिला का रूप धारण कर लिया। ऐसी बहुत सी घटनाएं हुई हैं। इतना ही नहीं, प्रकृति में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिसे विज्ञान आज तक नहीं खोज पाया है और विज्ञान उस जगह पे अपने को विफल पाता है। आज हम उसी तरह की एक घटना बताने जा रहे हैं। एक गांव है समुद्र के किनारे बसा हुआ, जिसकी आबादी लगभग छः हज़ार है, लेकिन उस गांव को कहीं ना कहीं शापित माना जाता है। शापित इसलिए कि उस गांव में जितनी भी लड़कियां पैदा होती हैं, एक खास उम्र के बाद वो सारी लड़कियां लड़का बन जाती हैं। मतलब शारीरिक रूप से भी, मानसिक रूप से भी, हर तरह से। आप भी आश्चर्य में होंगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, जबकि वहाँ कोई चिकित्सा नहीं होता, वहाँ कोई मेडिकल साइंस के द्वारा यह नहीं किया जा रहा है, यह स्वतः स्फूर्त हो जाता है स्वयं। क्या है माजरा, आइए जानते हैं। और इसके लिए किसी मेडिकल साइंस की ज़रूरत नहीं पड़ती है वहाँ, या कोई दवा या किसी भी तरह का उपचार नहीं किया जाता है इसके लिए, यह स्वयं हो जाता है स्वतः। एक खास उम्र में आते ही लड़कियां लड़का का रूप धारण कर लेती हैं। कैसे होता है ये और कहाँ है ये गांव, आइए पूरी जानकारी लेते हैं। चूँकि प्रकृति का ये ऐसा चीज़ है जो आज तक वैज्ञानिक और विशेषज्ञ इसको ढूंढ नहीं पाए कि आखिर ऐसा क्यों हो जाता है। नमस्कार, मैं राकेश कुमार, आप देख रहे हैं Final Post. मैंने जो कहा कि एक खास उम्र के बाद एक गांव की लड़कियां लड़का का रूप ले लेती हैं, लड़का बन जाती हैं। जी, ये समुद्र के किनारे जो गांव बसा हुआ है यह है डोमिनिकन रिपब्लिक देश में। डोमिनिकन रिपब्लिक देश का ये जो गांव है इसका नाम है ला सेलिनास। ला सेलिनास में लड़कियां जब 12 वर्ष के लगभग पहुंचती हैं तो वो धीरे धीरे लड़के का रूप ले लेती हैं, उनके सारे अंग विकसित हो जाते हैं और पूरी तरह वह लड़का का रूप ले लेती है। इसके चलते इस गांव को कई तरह से देखा जाता है। गांव के लोग जहां खुद को हीन महसूस करते हैं, उसी के साथ अगल बगल के लोग गांव को मानते हैं कि ये श्रापित गांव है। वहीं कुछ लोगों का मानना है मानना है कि कुछ अदृश्य शक्तियां हैं जिनके कारण ये सब होता है। तो तमाम तरह की चीज़ें हैं, लेकिन ये सारी बातें हैं इसलिए कि विज्ञान भी अभी तक यहाँ तक नहीं पहुँच पाया है कि आखिर क्यों ऐसा होता है। ऐसी लड़कियों को जो लड़का हो जाते हैं, वहाँ के स्थानीय भाषा में ग्वेदोचे कहते हैं। ग्वेदोचे का मतलब किन्नर होता है हमारी भाषा में, जबकि वो किन्नर नहीं होते हैं, वो लड़के का रूप ले लेते हैं। डॉक्टर इसे अनुवांशिक बीमारी मानते हैं और ये कहते हैं कि ऐसा जो परिवर्तन होता है वो किसी परिवर्तन के चलते होता है। शरीर में कुछ इस तरह का केमिकल हार्मोन्स का परिवर्तन होता है जिसके चलते होता है, लेकिन वो क्या है वहाँ तक अभी तक कि कोई भी विशेषज्ञ नहीं पहुँच पाया है। स्थानीय भाषा में इस बीमारी को स्यूडो होमेफ्रेडाइट कहते हैं, स्यूडो होमेफ्रेडाइट। इसमें अब इसके चलते क्या होता है कि गांव में जैसे ही कोई लड़की पैदा होती है कि वहाँ मातम छा जाता है। मातम इसलिए नहीं कि जो हमारे देश में होता है, भारत में लड़की के पैदा होने पर इस तरह की जो बातें होती है, इसलिए कि दहेज प्रथा और महिला प्रताड़ना जैसी बहुत सी चीज़ें हैं, लेकिन वहाँ इसके चलते नहीं होता है। वहाँ इसलिए होता है कि ये जो लड़की पैदा हुई है, पता नहीं फिर बारह बरस के बाद जब किशोरावस्था में पहुँचे गया तो कहीं लड़का न हो जाए, इसके चलते वहाँ मातम मनाया जाता है। अब इसके चलते आस पड़ोस के जितने भी गांव हैं या जो भी लोग हैं, उसे वो लोग उस गांव को बड़े हीन दृष्टि से देखते हैं और वहाँ के लोग भी कहीं ना कहीं परेशान रहते हैं, मानसिक रूप से भी और संबंधों के लिहाज से भी, सामाजिक रूप से भी, क्योंकि उस गांव में लोग संबंध नहीं करना चाहते हैं। लोगों को लगता है कि इस गांव में क्या होगा, अगर उस गांव में शादी किए, वहाँ की लड़कियाँ बाहर गईं या वहाँ के लड़की से शादी किया तो फिर उनके यहाँ भी तो इस तरह की प्रक्रिया नहीं हो जाए, इसलिए वो वो गांव धीरे धीरे कटता जा रहा है। इसमें होता है कि जब लड़कियाँ पैदा होती हैं तो ठीक है, दस ग्यारह बारह बरस तक तो सब कुछ ठीक होता है। दस ग्यारह बरस के बाद धीरे धीरे उनका अंग परिवर्तन होने लगता है, मर्दों जैसा दाढ़ी मूछ निकलने लगता है और आवाज़ में भारीपन, आवाज़ जो आ, हम कहते हैं कि किशोरावस्था के बाद बच्चों का, लड़कों का आवाज़ फट जाता है, मतलब भारी हो जाता है, तो आवाज़ में परिवर्तन आने लगता है और धीरे धीरे पूरा, पूरी प्रक्रिया, पूरा शरीर जो है वो लड़के का हो जाता है। इसको लेकर वहाँ की जो परेशानी हो, विज्ञान भी परेशान है। विशेषज्ञों ने बहुत खोजबीन की है, लेकिन अभी तक किसी नतीजे पर नहीं पहुँच पाए हैं। इसके चलते सामाजिक प्रभाव इस तरह का है कि उस गांव में लड़कियों की संख्या धीरे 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 बहुत कम होती जा रही है। मतलब एक जो आ, लिंग अनुपात होता है वो भी बुरी तरह बिखर गया है। तो अब आप इसे क्या कहेंगे, प्रकृति का रहस्य या कोई बीमारी या पता नहीं क्या। खैर, देखते रहिए Final Post. चैनल पर नए हो तो निश्चित रूप से सब्सक्राइब कीजिए और घंटी जैसी जो आकृति है दबा दीजिए ताकि हम जो वीडियो बनावें वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और कमेंट देकर ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।